नमस्कार दोस्तों, good morning and welcome to this video. मैं उमेश मौर्य हाजिर हूं एक नया वीडियो लेकर और इसमें भी हम डिस्कस करेंगे current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को, जो कि डेफिनेटली आपके आने वाले Exams के लिए हेल्पफुल होंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो first question is, Who has launched an e-certification program, Reform and Regulatory Knowledge Base for Power Sector, to provide regulatory training? Regulatory training, uh, provide करने के लिए यहाँ पे पावर सेक्टर में एक प्रोग्राम, uh, रखा गया है, Reform and Regulatory Knowledge Base for Power Sector, right. यहाँ पे इस प्रोग्राम को ई सर्टिफिकेशन मतलब ई सर्टिफिकेशन प्रोग्राम को लॉन्च करने वाले कौन हैं? तो यहाँ पे मैं आपको करेक्ट आंसर बता देता हूँ। पहले करेक्ट आंसर है आर के सिंह जी। आर के सिंह ने इसको लॉन्च किया है और आपको पता होना चाहिए कि आर के सिंह जो है वो पावर मिनिस्टर हैं जी, इंडियन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पावर मिनिस्टर हैं। वहीं अगर हम अदर ऑप्शंस की बात करें, नितिन गडकरी, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि नितिन गडकरी जो है वो road transport and highways, uh, minister हैं। वहीं अगर हम बात करें धर्मेंद्र प्रधान की, तो, अ, ये, अ, मिनिस्ट्री ऑफ एक तरीके से, अ, स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, अ, को देखते हैं। अभी, अ, इनकी मिनिस्ट्री जो है चेंज की गई है, इसके पहले ये क्या थे, पेट्रोलियम मिनिस्टर थे। अ, वहीं अगर गिरि-, गिरिराज सिंह की बात करें तो गिरिराज सिंह जो है वो, अ, पंचायती राज मिनिस्टर हैं। ये आपको याद हो जाना चाहिए, स्टेट जीके के टर्म में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Anupam Shyam has passed away aged 63 due to multiple organ failure. He was famous in which field? किस फील्ड के, अ, किस फील्ड से वो रिलेट करते थे? क्या नाम यहाँ पे है? अनुपम श्याम, और इनकी अभी डेथ हो चुकी है। तो किस फील्ड से रिलेट करते थे, यहाँ पे मैं आपको आंसर बता दे रहा हूँ। आंसर है एक्टिंग जी। बहुत ही फेमस एक्टर हैं। अगर आपने एक सीरियल देखा हो जो कि बहुत ही फेमस हुआ था, आ, सीरियल का जो नाम था वो था, आ, आ, प्रतिज्ञा, शॉर्ट में उसको बोला जाता था, आ, बट उसका पूरा नाम था, आ, आ, मन की आवाज़ प्रतिज्ञा, राइट। तो बहुत ही फेमस हुआ था और उसमें उनका जो रोल था वो था ठाकुर सज्जन सिंह का। बड़ा बड़ा ही संजीदा मतलब एक तरीके से रोल था उनका और बड़ी मतलब, अ, एक उम्दा एक्टिंग की थी उन्होंने उस पर, काफ़ी अच्छी उनको मतलब उसमें एक तरीके से, अ, फेमस मिली हुई थी। अ, इसके अलावा अगर देखें तो उन्होंने बहुत सारी फिल्में भी की थी, लाइक, अ, लज्जा, नायक, अ, बैंडिट क्वीन, इन सारी फिल्मों में भी इन्होंने काम किया और ज़्यादातर इनका जो रोल रहा है वो खलनायक का रोल रहा है, लेकिन जो भी रोल इन्होंने किया है बहुत ही बेस्ट काम किया है, राइट। तो डेफिनेटली इनके जाने से इंडियन टेलीविज़न और बॉलीवुड को या बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक डेफिनेटली ये लॉस है, राइट। इसको याद कर लीजिए, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Which, uh, state has become the first state, uh, in the country to issue the order with regard to the implementation of the National Education Policy 2020? Uh, National Education Policy, uh, 2020 यानी NEP 2020 को लॉन्च करने वाला, uh, पहला यहाँ पे स्टेट कौन सा बन गया है? यहाँ पे ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु। तो आपको मैं राइट आंसर बता देता हूँ फटाफट। राइट आंसर यहाँ पे कर्नाटका। कर्नाटका ने एनईपी 2020 को एक तरीके से क्या कर दिया है, इसके लिए ऑर्डर इशू कर दिया है इसको इंप्लीमेंट करने के लिए। आपको ये भी पता होना चाहिए कि एनईपी 2020 जो है वो नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन 1986 का रिप्लेसमेंट है, जो कि नाइन, अ, 2020 में बना, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट, अ, ये पॉलिसी है, यानी कि एनईपी 2020 बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉलिसी है, इसको आप डिटेल में जरूर पढ़ लें। बट मोटे तौर पे इसमें जो पेडागॉजिकल स्ट्रक्चर रखा गया है इस बार, वो इसको एक तरीके से, अ, फोर पार्ट में रखा गया है। पहला पार्ट जो रखा गया है वो फाउंडेशनल पार्ट रखा गया है, जिसमें, अ, बच्चे का लगभग पाँच साल कंज्यूम होना है। उसके बाद का जो, अ, पार्ट आना है, जो स्टेज आना है, that is preparatory stage है, और वो थर्ड से लेके फिफ्थ, अ, ग्रेड्स के लिए एप्लीकेबल है। और उसके बाद जो आएगा वो आएगा मिडिल, तो उसमें हम जो, अ, कंसीडर करेंगे वो होगा सिक्स टू एट, और लास्ट में क्या आएगा सेकेंडरी, जो नाइन्थ टू ट्वेल्थ ग्रेड्स के लिए कंसीडर, अ, किया जाएगा, राइट। तो ये जो पेडागॉजिकल स्ट्रक्चर है उसमें बहुत सारे, अ, अच्छे पॉइंट्स रखे गए हैं, उन अच्छे पॉइंट्स को आप जरूर डिटेल में पढ़ें। जब आप इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो वो अच्छे पॉइंट्स निकल कर आएंगे, और आप उसको थोड़ा से, अ, उसको डिटेल में, अ, जब समझेंगे तो आपको कुछ वहाँ पे पुराने जो पॉलिसी है उससे भी, अ, कंपेयर करने का वहाँ पे एक तरीके से बहुत सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे, उनको आप कंपेयर कर सकते हैं, और कंपैरिजन के टर्म में भी वहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर पढ़ें। पेडागॉजिकल स्ट्रक्चर जो यहाँ पे बताया गया है फोर पार्ट्स में, उसको भी डिटेल में आप समझ लें, वहाँ क्वेश्चन जरूर बनना ही बनना है किसी न किसी एग्जाम में, राइट। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। For how many years Cabinet Secretary Rajiv Gauba has been, uh, given an extension by the central government? Central government के थ्रू राजीव गौबा को केंद्र सरकार ने एक्सटेंशन दिया है, कितने साल का दिया है? तो यहाँ पे मैं आपको आंसर बता रहा हूँ, आंसर है एक साल का। एक साल का यहाँ पे एक्सटेंशन दिया गया है किसको? राजीव गौबा को। और किस, अ, पोस्ट के लिए? Cabinet secretary. आपको पता होना चाहिए कि कैबिनेट सेक्रेटरी जो है एक तरीके से, अ, वो क्या है, अ, सीनियर मोस्ट सिविल सर्वेंट होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जो, अ, कैबिनेट सेक्रेटेरिएट को हेड करता है, राइट। कैबिनेट सेक्रेटरी, सेक्रेटेरिएट होता है जिसमें एक तरीके से कैबिनेट, अ, से रिलेटेड या इंडियन गवर्नमेंट के जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन का काम है वो वहाँ पे होता है, और उसको हेड करने वाला कौन है? कैबिनेट सेक्रेटरी, राइट। और इसमें कौन हेड कर रहे हैं? राजीव गौ-, अ, राजीव गौबा, जो कि 2019 से कार्यरत हैं, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर थोड़ा सा इसको और समझना चाहें कि इसका रोल क्या होता है, इसका फंक्शन क्या होता है, अ, मतलब कैबिनेट सेक्रेटरी का, तो मोटे तौर पे आप ये जान लीजिए कि प्राइम मिनिस्टर का जो सीनियर एडवाइजर होता है वो कौन होता है? कैबिनेट सेक्रेटरी होता है, राइट। अ, कुछ, अ, कैबिनेट मीटिंग्स के लिए जो एजेंडा तैयार किए जाते हैं या कुछ क्या या ज़्यादातर या जो सारे एजेंडा तैयार किए जाते हैं वो भी क्या है, अ, कैबिनेट सेक्रेटरी के सुपरविजन में ही तैयार किए जाते हैं। वहाँ की जो मीटिंग्स होती हैं, मीटिंग्स के लिए जो मिनट्स डिसाइड किए जाते हैं या जो भी पूरा शेड्यूल किया जाता है कैबिनेट मिनिस्ट्री के लिए या कैबिनेट कैबिनेट एडमिनिस्ट्रेशन के टर्म में, वो सारा का सारा दारोमदार जो है वो कैबिनेट सेक्रेटरी के सुपरविजन में होता है, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर आप याद कर लें। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who has become the first Indian to win gold in athletics in Olympics? Olympic में एथलेटिक्स में स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? बहुत ही प्राइड मोमेंट है हमारे लिए ये कि पहले मैं आपको आंसर बता दूं यहाँ पे फटाफट। आंसर है नीरज चोपड़ा जी। नीरज चोपड़ा ने ये एक तरीके से गौरव हासिल किया है और एथलेटिक्स में पहली बार हमको गोल्ड मिला है। किस कैटेगरी में? ट्रैक एंड फील्ड कैटेगरी में। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे हिंट दे दूं, एथलेटिक्स जो होता है एक कॉमन एक टर्म है, एक तरीके से वर्ड यूज किया जाता है जो कि रनिंग के लिए भी यूज किया जाता है, वॉकिंग इवेंट के लिए भी यूज किया जाता है, जंपिंग इवेंट के लिए भी यूज किया जाता है। और इसको अगर फर्दर इसको सब डिवाइड किया जाए स्पोर्ट्स के टर्म में तो इसको बोला जाता है track and field category, road running भी आती है, रेस वॉकिंग भी आती है, एंड जो क्रॉस कंट्री जो रेसिंग होती है या रनिंग होती है उसको भी एथलेटिक्स में इंक्लूड किया जाता है। तो यहाँ पे नीरज चोपड़ा ने basically track and field category में गोल्ड जीता है, राइट। अच्छा, दूसरी चीज़ यहाँ पे ये भी पूछा जा सकता है कि कितने मीटर यहाँ पे ये देखिए किस कैटेगरी किस इवेंट में किया है। यहाँ पे जो इवेंट है वो क्या है, जो इवेंट है वो है जैवलिन थ्रो, राइट, भाला फेंक। तो भाला फेंक में इन्होंने ये गोल्ड जीता है और उनकी जो मतलब डिस्टेंस गई है, जो हॉरिजॉन्टल एक तरीके से गई है डिस्टेंस, वो है 87.58 मीटर, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में, इसको याद कर लें। और इन्होंने किस कंट्री के एथलीट को हराया है? जर्मनी। जर्मनी के जो जोहानस वेटर हैं उनको इन्होंने हराया है, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनेगा, इसको आप याद कर लें। तो ये थे हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, डेफिनेटली आपके आने वाले Exams के लिए हेल्पफुल होंगे। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यूज पढ़ना चाह रहे हैं या current affairs पढ़ना चाह रहे हैं डिफरेंट फील्ड्स के, तो आप हमारी साइट पे जाइए, वहाँ पे डेली आपको ढेर सारी current affairs की न्यूज़ दी जाती है डिफरेंट कैटेगरी में। आप उनको जब पढ़ेंगे समझ में आपको कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पे कंटेंट समझ में आएगा और उसकी आप पैरेलल में नोट्स भी बना सकते हैं, खुद से वहाँ पे क्वेश्चन भी बना सकते हैं, जो कि आपके आने वाले Exams के लिए डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। अगर आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हैं तो वहाँ पे भी आप हमको फॉलो करिए ताकि आपको जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो भी वहाँ पे मिलती रहें, राइट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this.